साथियों, आजादी के अमृत महोत्सव में देश अपनी उन संतानों को याद कर रहा है जिन्होंने भारत को गुलामी से बाहर निकालने के लिए प्रयास किए। Shrimad Rajchandra Ji ऐसे ही एक संत पुरुष, ज्ञाता पुरुष, एक दीर्घद्रष्टा महासंत थे जिनका एक विराट योगदान इस देश के इतिहास में है। ये दुर्भाग्य रहा है कि भारत के ज्ञान को, भारत की असली ताकत से देश और दुनिया को परिचित कराने वाले ओजस्वी नेतृत्व को हमने बहुत ही जल्द खो दिया। खुद बापू पूज्य महात्मा गांधी ने कहा था कि हमें शायद कई जन्म लेने पड़ेंगे, लेकिन श्रीमद के लिए एक ही जन्म काफी है। आप कल्पना कीजिए, महात्मा गांधी के विचारों को जिन्होंने प्रभावित किया, जिस महात्मा गांधी को आज हम दुनिया में पथ प्रदर्शक रूप में देखते हैं, जिन महात्मा गांधी के विचारों के प्रकाश में एक दुनिया एक नए जीवन को तलाशती रहती है, वहीं पूज्य बापू अपनी आध्यात्मिक चेतना के लिए Shrimad Rajchandra Ji से प्रेरणा पाते थे। मैं समझता हूं कि राकेश जी का देश बहुत ऋणी है, जिन्होंने Shrimad Rajchandra Ji के ज्ञान प्रवाह को जारी रखा। અને આજે આ હોસ્પિટલ બનાવીને આટલા પવિત્ર કામમાં રાકેશજીની દ્રષ્ટિ પણ છે, પુરુષાર્થ પણ છે અને એમનું જીવન પણ છે. અને છતાંય આ આખાએ પ્રકલ્પને એમને રણછોડદાસ મોદીને એક આદરણીય સેવા ભાવ તરીકે અર્પિત કર્યું, એ રાકેશજીની મોટાઈ છે। समाज के गरीब, वंचित और आदिवासियों के लिए इस प्रकार अपना जीवन समर्पित कर देने वाले ऐसे व्यक्तित्व देश की चेतना को जागृत किए हुए हैं।